नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे तुला राशि का अगस्त 2021 का संपूर्ण राशिफल। कैसे होंगे ग्रह योग, कैसे होंगे ग्रहों के राशांतर और वह आपके राशि पर किस प्रकार से परिणाम करने वाले हैं, कौन से निर्णय आपको लेने हैं, कौन से निर्णय आपको टालने हैं, सभी के बारे में चर्चा इस वीडियो में हम करने वाले हैं। अपना ये जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इस चैनल पर मेष राशि से लेकर मीन राशि तक की जो सभी बारह राशियाँ हैं, इन सभी बारह राशियों का अगस्त 2021 का राशिफल क्या होगा उसके संदर्भ में वीडियो अपलोड हो रहे हैं, आप उसका आनंद जरूर लीजिए। तो आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे तुला राशि का अगस्त 2021 का संपूर्ण राशिफल। सबसे पहले हम ये जानेंगे आपके राशि का जो स्वामी है शुक्र, उसकी स्थिति। शुक्र करीबन 11 तारीख तक आपके लाभ भाव में भ्रमण करेगा और दिनांक 12 तारीख के बाद यह आपके व्यय भाव में भ्रमण करेगा। तो दो तीन बातें हैं, उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक होगा। सेहत के बारे में अगर आपको कोई प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस लग रही है तो उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान दीजिए, क्योंकि 12 तारीख के बाद का जो समय है वो सेहत के लिए आपके सेहत के बारे में छोटे मोटे प्रॉब्लम या कॉम्प्लिकेशंस आपके लिए ला सकता है, उसी के ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना ज़्यादा आवश्यक होगा। उसी प्रकार पैसे के मामले में अगर देखा जाए तो जो बुध है, जो कि आपके राशि का भाग्येश भी है और यह आपका व्ययेश भी है, तो वह आपके दशम भाव में भ्रमण करेगा और दिनांक 9 तारीख के बाद ये आपके लाभ भाव में भ्रमण करेगा और करीबन दिनांक 27 तारीख के बाद ये आपके व्यय भाव में स्वयं के राशि में भ्रमण करेगा। तो 9 तारीख से लेकर करीबन 26 तारीख तक का जो समय है उसमें यह जो बुध है आपके लाभ भाव में भ्रमण करेगा, जो कि आपके लिए काफी अच्छी और महत्वपूर्ण बात होगी, क्योंकि यह जो बुध है यह बुध काफी समय तक, मतलब इस महीने के करीबन 9 तारीख से लेकर 26 तारीख तक आपके लाभ भाव में भ्रमण करने के कारण लक फैक्टर आपका काफी ज्यादा अच्छा रहेगा। लक यानी कि भाग्य के बारे में किसी भी प्रकार के प्रॉब्लम या कॉम्प्लिकेशंस आपको बिल्कुल भी नजर नहीं आएँगे या फिर उसके कई ऐसे प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस आपको नहीं लगेंगे, जो कि आपके लिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण बात होगी। उसी प्रकार रवि के बारे में या फिर सूर्य के बारे में अगर चर्चा की जाए तो सूर्य आपके दशम भाव में भ्रमण कर रहा है और दिनांक 17 तारीख के बाद यह आपके लाभ भाव में स्वयं के राशि में भ्रमण करेगा। तो ये जो रवि का जो भ्रमण होगा आपके लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण साबित होगा। आपने देखा होगा कि जहां पर आप काम करते हो, नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय करते हो, वहां पर आपके जो काम की काफी अच्छी सराहना हो, हो रही है और दिनांक 17 तारीख के बाद जैसे ही ये रवि आपके लाभ भाव में भ्रमण करेगा, स्वयं की राशि में आ जाएगा, तो प्रत्यक्ष लाभ मिलना जिसे हम बोलते हैं वो काफी अच्छे तरीके से देखा जाएगा। आपके जो मित्र परिवार है उनमें जो मित्र बहुत ज्यादा फेमस है या फिर ऊंचे ओहदे पर है, उनसे आपको काफी अच्छी मदद, मदद मिल सकती है। उस प्रकार प्रत्यक्ष लाभ के बारे में भी कुछ अच्छे लाभ आपको मिल सकते हैं।
इसी प्रकार मंगल के बारे में अगर चर्चा की जाए तो यह मंगल आपका सप्तमेश भी है और द्वितीयेश भी है, तो महत्वपूर्ण ग्रह होता है जो कि लाभ भाव में भ्रमण करेगा। संपूर्ण महीना ये आपके लाभ भाव में भ्रमण करेगा। तो अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार होंगे उनके साथ आपके जो रिलेशनशिप होंगे वो काफी मजबूत देखे जाएंगे। आप दोनों में बहुत ही अच्छी हार्मनी देखी जाएगी। पैसे के बारे मामले में भी अगर देखा जाए तो पैसे की जो इनकम है वो काफी अच्छी देखी जाएगी, अच्छी इन्वेस्टमेंट भी देखी जाएगी। उसी प्रकार आपके जो मित्र परिवार होंगे उनकी मदद भी आप इस महीने में कर सकते हो, जो कि काफी अच्छी बात होगी। तो जो मंगल का जो भ्रमण है वो भी आपके राशि के लिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण और शुभ फलदायी होगा। उसी प्रकार शनि के बारे में अगर चर्चा की जाए तो आपके राशि के लिए जो शनि है यह चतुर्थेश और पंचमेश भी है, मतलब महत्वपूर्ण केंद्र और कोण स्थान का अधिपति आपके केंद्र स्थान में होने के कारण यह जो शनि का भ्रमण है आपके लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण शुभ फलदायी होगा। आपके चतुर्थ भाव में शनि का भ्रमण होगा तो कोई बड़े ऐसे प्रॉब्लम या कॉम्प्लिकेशंस आपके लिए नहीं आएंगे। लेकिन एक बात है, उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक होगा, क्योंकि आपके घर के जो लोग हैं, आपके घर में जो बुजुर्ग है, जो जिनकी जो आयु है वो काफ़ी ज़्यादा है, उनके सेहत के बारे में थोड़ा सा ध्यान रखना होगा। उनके सेहत के बारे में छोटी मोटी बातें उभर कर सामने आ सकती है या फिर लक्षण आपको दिखाई दे सकते हैं। अगर ऐसी कोई बात लगती है तो उसके ऊपर तुरंत काम करना। दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, जो गुरु है वह गुरु आपके पंचम भाव में वक्री अवस्था में चल रहा है। जो गुरु है वह आपके राशि का तृतीयेश भी है और षष्ठेश भी है, जो कि वक्री होके आपके पंचम भाव में भ्रमण करेगा। तो इसका महत्वपूर्ण भाव यही होगा, सेहत के ऊपर ध्यान रखना बहुत ही ज्यादा आवश्यक होगा। जहां पर आप काम करते हो, नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय करते हैं, वहां पर के जो लोग होंगे वो आपके उम्मीद से थोड़ा अलग बिहेव करते हुए नजर आएंगे। तो इस, उसका ज्यादा स्ट्रेस या टेंशन लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, लेकिन सेहत के ऊपर ध्यान रखना बहुत ही ज्यादा आवश्यक होगा। मोटे तौर पर अगर देखा जाए तो रवि, मंगल, बुध और शुक्र, ये जो चारों महत्वपूर्ण ग्रह हैं, ये आपके लाभ भाव में भ्रमण करने के कारण लाभ के बारे में कुछ अच्छे रिजल्ट्स आपको मिल सकते हैं, कुछ अच्छे लाभ के स्रोत भी आपके लिए खुले हो सकते हैं। तो पैसे के मामले में इस महीने में किसी भी प्रकार के प्रॉब्लम या कॉम्प्लिकेशन नहीं आएंगे। उस प्रकार अगर आप विवाहित हो तो जो आपके वैवाहिक जोड़ीदार होंगे उनसे भी आपको काफी अच्छी मदद मिल सकती है या फिर आप दोनों में काफी अच्छी हार्मनी भी देखी जाएगी। अब हम चर्चा करेंगे ग्रह योगों के बारे में। दिनांक 1 तारीख को रवि और बुध की युति होने जा रही है आपके दशम भाव में। उस प्रकार बुध और शनि का प्रति योग भी होने जा रहा है जो कि आपके दशम भाव में होगा। तो रवि और बुध की जी जो युति होने जा रही है वो आपके लिए बहुत ही अच्छी होगी, कुछ अच्छे आपको फायदे मिल सकते हैं। उसी प्रकार तुला राशि के व्यक्ति जो जॉबलेस है, जिनको जॉब नहीं मिल रही या फिर जो तुला राशि के व्यक्ति जॉब चेंज करना चाहते हैं, उनके लिए ये जो कालावधि है करीबन 1 2 3 तारीख का, तो वो काफ़ी अच्छा और महत्वपूर्ण साबित होगा, क्योंकि इसमें आप आपके जॉब चेंज कर सकते हो या फिर कुछ नया बिजनेस आप अगर आप शुरुआत करना चाहते हो तो इन दोनों में आपको काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलेगी। अगर आप इस इन दिनों में आपका जो बिजनेस है वो शुरुआत करते हो तो उसके जो आउटपुट है वो भी आपको, रिजल्ट्स है वो भी आपको अच्छे मिलने की संभावना है। सिर्फ थोड़ा सा स्ट्रेस आपको आ सकता है आपके जो घर के लोग हैं उनके कारण, लेकिन उससे कोई ज़्यादा प्रॉब्लम वाली बात आपको बिल्कुल भी नहीं आएगी। उसी प्रकार दिनांक 2 तारीख को रवि जो कि आपके दशम भाव में, उसके साथ आपके चतुर्थ भाव का जो शनि है वो प्रतियोग करने जा रहा है। तो जहां पर आप काम करते हो, नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय करते हो, वहां पर के जो सुपीरियर होंगे, जो आपसे ऊंचे ओहदे पर होंगे, उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। तो उसी के ऊपर थोड़ा सा ध्यान रखिए, अपने भावनाओं के ऊपर थोड़ा सा नियंत्रण रखना ज्यादा आवश्यक होगा। उसी प्रकार शुक्र जो कि आपके लाभ भाव में भ्रमण कर रहा है, इसके साथ आपके सप्तम भाव का जो हर्षल है वह नवपंचम योग यानी कि त्रि, त्रिकोण योग करने जा रहा है दिनांक 3 तारीख को। यह जो ग्रह योग है वो बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है, बहुत ही ज्यादा प्रभावशाली होगा और आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट भी साबित होगा, क्योंकि इस ग्रह योग से, इस ग्रह योग के जो जो इन्फ्लुएंसर का जो प्रभाव होगा वो करीबन 3-4 तारीख को देखा जाएगा। इसका सबसे महत्वपूर्ण आपको जो फायदा होगा, प्रत्यक्ष लाभ के बारे में ये जो महत्वपूर्ण ग्रह है वो आपके लिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण या फिर शुभ फलदायी होगा। आपके जो मित्र परिवार होंगे उनमें जो महिला वर्ग होंगे उनसे आपको काफी अच्छी फायदा मिल सकता है या फिर काफी अच्छी सलाह भी मिल सकती है। उसी प्रकार इन दिनों में आपको अनएक्सपेक्टेड लाभ वगैरह मिलने की संभावना काफी ज्यादा बनती है। उसी प्रकार आपके चतुर्थ भाव में जो बुध भ्रमण कर रहा है उसके साथ आपके सप्तम भाव का जो हर्षल है वह केंद्र योग करने जा रहे हैं। तो जहां पर आप काम करते हो, नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय करते हो, वहां पर आपके आयु से जो कम जो व्यक्ति होंगे उनके साथ कोई शाब्दिक कुछ अनबन हो सकती है, बस वही है, उसी के ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक होगा। उसी प्रकार जहां पर आप काम करते हो, नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय करते हो, वहां पर के जो सुपीरियर उनके साथ भी छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। अब ये जो बातें हैं दिनांक 5 तारीख, दिनांक 6 तारीख को होने की संभावना काफी ज्यादा बनती है। उसी प्रकार शुक्र जो कि आपके लाभ भाव में भ्रमण करेगा करेगा उसके साथ आपके पंचम भाव का जो नेपच्यून है वो प्रतियोग करने जा रहा है दिनांक 9 तारीख को। तो यहाँ पर अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहां पर छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार वगैरह हो सकती है। आपके सेहत के ऊपर भी ध्यान रखना ज्यादा आवश्यक होगा। उसी प्रकार आपके लाभ भाव में स्थित बुध के साथ आपके सप्तम भाव का जो हर्षल है वह नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करेगा। इसका जो प्रभाव होगा देखा जाएगा वो करीबन 20-21 तारीख को देखा जाएगा और ये शुभ कालावधि होगा या फिर शुभ ग्रह योग है, इसके आपको बहुत ही शुभ परिणाम मिलेंगे। अगर आप किसी भी प्रकार का नया काम शुरुआत करना चाहते हैं या फिर किसी नए योजना योजनाओं के ऊपर काम करना चाहते हो तो इन दिनों में आप कर सकते हो, उसके कुछ अच्छे आउटपुट्स आपको मिल सकते हैं। कुछ इंट्यूशंस वगैरह भी आपको इस इन दिनों में आ सकते हैं 20 और 21 तारीख को, जो कि आपके फ्यूचर के लिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण साबित हो सकते हैं।
उसी प्रकार दिनांक 22 तारीख को मंगल और त्रिकोण का, मंगल और हर्षल का त्रिकोण योग होने जा रहा है, जो कि आपके लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण और शुभ फलदायी होगा। इन दिनों में अगर आपका विवाह हुआ है तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार होंगे उनके साथ आपकी काफी अच्छी साझेदारी देखी जाएगी। आप दोनों में बहुत ही अच्छी हारमोनी देखी जाएगी, जो कि काफी ज्यादा महत्वपूर्ण भी साबित होगी। उसी प्रकार दिनांक 23 तारीख को शुक्र जो कि आपके व्यय भाव में भ्रमण करेगा, उसी के साथ आपके चतुर्थ भाव का जो शनि है वह नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। इसका जो प्रभाव होगा वो देखा जाएगा करीबन 23-24 तारीख को देखा जाएगा। जो भी आप काम हाथ में लोगे वो काफी अच्छे तरीके से पूरे होते हुए नजर आएंगे। इन दिनों में जो भी आपके पेंडिंग काम आए वो आप हाथ में ले सकते हो, वो काफी अच्छे तरीके से पूरे होते हुए नजर आएंगे। उसमें किसी भी प्रकार, प्रकार के प्रॉब्लम या कॉम्प्लिकेशंस बिल्कुल भी नजर नहीं आएंगे, जो कि आपके लिए काफी अच्छी और महत्वपूर्ण बात होगी। उस प्रकार दिनांक 25 तारीख को बुध जो आपके लाभ भाव में भ्रमण करेगा सिंह राशि में, उसी के साथ आपके पंचम भाव का जो नेपच्यून है वो प्रतियोग करने जा रहा है। तो यहाँ पर थोड़ा सा स्ट्रेसफुल कंडीशंस आ सकते हैं, खास करके अगर आपका विवाह हुआ है तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनकी सेहत के बारे में छोटे-मोटे लक्षण दिखाई दे सकते हैं, या फिर जो भी काम आप काम आपने हाथ में लिया उसके संदर्भ में डॉक्यूमेंटेशन की जो भी बातें हैं उसके संदर्भ में कुछ छोटे-मोटे कॉम्प्लिकेशंस वगैरह सामने आ सकते हैं। बस यही बात है। हालांकि इसका जो असर होगा वो ज्यादा दिनों तक देखा नहीं जाएगा। तो दोस्तों ये था जो ग्रह योग है उसका होने वाला परिणाम इस महीने में। उसी प्रकार इस महीने की जो अमावस्या है वो 8 तारीख को आ रही है और वो आपके दशम भाव में होगी, और जो पूर्णिमा है वो 22 तारीख को है। तो 8 और 22 तारीख ये जो दो दिन है आपके लिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण होते हैं, क्योंकि अमावस्या और पूर्णिमा के जो दिन होते हैं उसमें चंद्रमा और सूर्य का जो आकर्षण होता है पृथ्वी के पृथ्वी के प्रति वो काफी ज्यादा देखा जाता है। इसीलिए हम ज्यादा इमोशनल भी इन दिनों में हो जाते हैं। तो इमोशन में लिए हुए कोई भी डिसीजन गलत होने की संभावना काफी ज्यादा बनती है। इसी वजह से इस महीने के मतलब अगस्त 2021 के 8 और 22 तारीख को किसी भी प्रकार के बड़े डिसीजन नहीं लेना या फिर कोई भी ऐसा काम नहीं करना जिसकी वजह से आपको प्रॉब्लम्स वगैरह आ सकते हैं। कमिटमेंट प्रॉमिसेस बिल्कुल भी नहीं करना। तो दोस्तों ये था दिनांक ये था अगस्त 2021 का तुला राशि का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस तरह से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना। और अपना ये जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।